केरल के राजपाल आरिफ मौहमद खान ने मुख्यमंत्री पिंडराई विजियन पर आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री उन्हें शारेरी तौर पर नुकसान पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं इसके लिए वे साजिश रहे हैं और लोगों को भेज रहे हैं आरिफ मौहमद ने ने पुलिस पर भी राज्य सरकार की असंविधानिक गती वीधियों में शामिल होने का आरोप लगाया है राज़िपल आरिफ मुहम्मद खान ने मुख्यमंत्री पिंडराई विजियन के खिलाफ मोर्चा खुल दिया है और कहां मुख्यमंत्री पिंडराई विजियन उन्हें शारेरिक तौर पर नुकसान पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं तरसल सोमवार को आरिक मोहमत खान दिल्ली जाने के लिए तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट के लिए निकले थे एयरपोर्ट के रास्ते में ही उनके काफिले पर हमला हुआ इस हमले का आरोप सत्ताधारी CPI के स्टूडेंट विंग SFI पर लगाया गया था इसी हमले को लेकर गवर्नर ने कहा कि आज राजधानी में सडकों पर गुंडों का रास हो गया है अपनी कार पर हमले के बाद आरिक मोहमद ने मीडिया से बात की उन्होंने का कि जब मैं एरपोर्ट के लिए जा रहा था तो वो लोग मेरी कार के सामने आए उन्होंने दोनों तरफ से मेरी कार को टक कर मारी मैं नीचे उतर गया क्या पुलिस ऐसे किसी को मुख्यमंत्री की कार के पास आने देती पुलिस को सब पहले से ही पता था लेकिन जब CM है उसे आदेश दे रहे थे तो पुलिस क्या करती जब में अपनी कार से उत्रा तो वो सब अपनी जीव में बैट कर भाग गए। राज्य में समविधान खत्म हो रहा है। हम समविधान ववस्ता को यू ध्वस्त होने नहीं दे सकते। जब माइच हो Hackma मैं अपनी कि नवच्छे सब्सक्क भीडि़ Нवा एक बनाल कोनी को यू सिरिया तक्रष तकिवस चारिए लिएकान राना से अपनाग झाहन सि declared कि यू? प्रिदिया ग्या एक लभड़ाई आध उक पक भीड़ा रहें? इटेख एक पर रहो है रखा राग पासए रखोड ऑन आपको आप प्रॉट में झांपन आप में आप घा जल इसके प्रॉट भीवाशा ना में आपको साथ जा ज आप का फिस निए वी जा मौसे प्रॉट में उच्छ रहें गाओ कुंछ गोड जा गान आपी देख भी टॉ then they all got into when I go down they go all got into a their Jeep and they ran away from there is it possible chief minister's program is going on is it possible that people will bring cars there and they will bring the protesters in the cars is it possible I ask you is it possible here the cars were standing there and then the police people push them into their cars and they ran बान खी निया देया है। एकम मिन्सटर्व में क्या इच्छियों तुक है। The Gundas have been given charge of the roads of Thiruvanantapuram. The constitutional machinery seems to be collapsing. They know, if they continue, this Gunda Raj cannot be allowed. Collapse of the constitutional machinery cannot be allowed. आप देख रहे हैं डखल न्यूल